दोस्तों पाइपिंग एंद मेगेनिकल ग्यान में आपका स्वागत है इस वीडियो में पाइप के और ट्यूब में अंतर बताने वह दिए बीट्विटून पाइप एंड ट्यूब दोस्तों जानकारी देने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि मेरे वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर करें अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो साथ साथ सब्सक्राइब को प्रेश करना न भूलें दोस्तों कभी-कभी क्लाइन पूछ लेता है पाइप और ट्यूब में अंतर पाइप पाइप की साथ की बात करें तो पाइप साथ को NPS NBDN यानि NPS मतलब नॉमिनल पाइप साथ, NB मतलब नॉमिनल बोर, NB मतलब ड्यामिटर नॉमिनल के दुआरा ID इंसाइट के रूप में परताशित किया गया है जबकि ट्यूब, ट्यूब को MM, मिलिमिटर या इंचेज के दौरा आउट्साइड डायमिटर, ODI के रूप में दर्साय गया है। सेप, पाइप के बाइप के बाइपर राउंड शेप में आता है जबकि ट्यूब राउंड शेप, स्कार सेप, रैक्टूंगलर सेप में आता है। वाल थिकनेस, पाइप के वाल थिकनेस को सेडिूल नंबर या सियच के रूप में परदसीद करते हैं, जैसे या सियच 5, 10, 20, 30 आधि, जबकि ट्यूब थिकनेस को गेज के रूप में परदसीद करते हैं पैप, प्राया, कारबं स्टील, Cs, माइल्ड स्टील, əमास, अज़ी रूप में होता हैं, जबकि ट्यूब, हेलमूनियम, ब्रास, कॉपर, क्रॉम, स्टेलनेस श्टील, Ss, अज़ी रूप में होता हैं कि आप के connection कि बार करें तो welding threading या फ्लेंजिद आज के द्वारा connection किया जाता है जबकि ट्यूब को flaring breaking या coupling के द्वारा connection किया जाता है एंड my prior plane beveled या threaded एंड आज रूप में होता है जबकि ट्यूब prior screw त्रेड़ेट कपलिंग आधी रूप में होता है सर्फेस पाइप पेंटेड या कोटेड होता है जबकि ट्यूब प्रायर सौर क्लीनिंग या स्वेशल क्लीनिंग के रूप में होता है इसके यूज़ की बात करें तो इसका उपयोग आल प्रोसेस एंड यूटिलिटी लाइन में किया जाता है जबकि ट्यूब को ट्यूब का उपयोग हीट एक्चेंजर, फायर हीटर, ट्रेसिंग लाइन एंड इंस्टुमेंट कनेक्शन में किया जाता है इसकी कोश्ट की बात करें पाइप ट्यूब के पेशा सस्ता होता है क्योंकि इसका मेनुफेक्चरिंग प्र Be careful at work place and take care.